तुम्ही पहाताई BBC विश्वा सिधनात चाइना पाकिस्तान एकनोमिक कॉरिडर याचा बद्दल यापूर्वी सुधा आपन बोल्लो है पड़ आज थोड़ विस्ताराने बोलनारोत करें चाइना आणी पाकिस्तान ही भारताचे दोन शेजारी देश या प्रकलपा मुए एकतर ये तील बड़ भारताला मतर त्या मधे राष्ट्र या सुरक्षेला धूका असले जानोंते बलुचिस्तान मदला ग्वादर बंदर अशा मोक्या चा जागी है जा मोले चीन ला अनेक प्रकारचे फायदे हो शकताद चीन आखाती देशान कडून मोठ्या प्रमानात खनीचतेल आयात करतो पन हिंदी महासागर आणी पैसिफिक महासागर आमारगे है खनीचतेल पहुचायला जवल-जवल तीन महिने लागताद ग्वादर बंदरा मुले है अंतर बर्यास प्रमानात कमी होईल आणी चीन ला वर्ष भर मन जे कुठला ही रूतू तेला ची आयात करना सोप होईल या मुले चीन ची अर्थेवेवस्था अंखी बलकट होईल पन भारताला है अडचनीचे ठरू शकत चायना पाकिस्तान एकनोमिक कॉरिडोर मुले ग्वादर परेंत पोहुच्ण चीनला सोप होणार है सुरक्ष चा दृष्टिने भारता साथी ही चिंते ची गोश्ट है ग्वादर पासुन निगनारा रस्ता चीन मदल्या काशगर परेंत जातो हा रस्ता काराकोरम हाईवे मार्गे गिलगिट बालतिस्तान मधुन जातो हा प्रदेश वादग्रस्ता है असा भारताचा मणने आणि मणुनाच चीन चा इतला अस्तित्व भारता साथी डोके दुखी है ग्वादर पासुन 32 किलोमिटर अंत्रावर आहे इरान मदल्या चाबहार बंदर जे भारत सध्या विकसित करतो है है बंदर पूर्ण पणे सुरू जला कि भारताचा आखाती देशांची होनारा व्यापार आणखी सुलब होईल पन ग्वादर जवल चाबहार मदे भारताचा अशन पाकिस्तान साथी सुधा चिन्ते चा विशय है चीन चा साथी ने पाकिस्तान मदला है ग्वादर बंदर विकसित केला जाता है आणि तिथे सीपेक्ट चा भाग असलेला जो रस्ता बानला जातो है इस्ट बे एक्स्प्रेस बे रोड जो आहे तेचा मोने इतल्या स्थानिक मासे मारे व्यावसायावर परणाम होतो है अशी बीतिया खरतर या बंदराचा जागे परणता पोच्रण तसक कठीन है पड़ बीबीसी ने तिथे प्रवेश मिलावला है तिथू नच शुमाईला जाफरी यांचा हा रिपोर्ट पहुया मासे मारी करणार्या नाखודा अल्लाबक्ष साथी हा समूद्र आई प्रमाणे आहे ग्वादरचा सत्तर टक्के लोकान प्रमाणे अल्लाबक्ष सुद्धा मासे मारी करून घर चालवतात पन सद्ध्या तेंचा व्यवसायला उतरती कड़ा लग लिये अल्लाबक्ष सार्ख्या शेकडो मच्छी मारानना समुद्रा जिते सगड़ा जास्त मासे मिल्टात त्या भागा जाईला बंदी के लिगे लिये करण चाइना पाकिस्तान एकोदमिक कोरिडोर सा भागस लेला एक रस्ता या भागा तुन जातो है ये स्टाइना पाकिस्तान एकोदमिक कोरिडोर के लिए इंतिहाई एहम है क्यूंकि ये इस्ट बे एक्स्प्रेस वे ही है जो के गवादर डीप सी पोर्ट को सडकों के उस जाल से जोड़ेगी जो के इस चहर से शुरू होने वाले एकोदमिक कोरिडोर को चीन के इलाके काशकर से मिलाने जा रहा है एकोणीस किलोमेटर लांबी चा या इस्ट बे रोड चा बानका मवर लशकराच रातरन दिवस लक्षास्त स्थानिक मच्ची मारान ना या प्रकलपा बदल काही आक्षे पाहेट या मच्ची मारान से नेते युनूस सांकतात कि मासे मारी सठी समुद्राद जाता याव या सठी 12 फूट रूंदी चे तीन बोगदे बनवले जाना रेत मच्ची मारान ची मागणी आहे कि है बोगदे 200 फूट रूंद सावेट पढ़ी मागणी अजू नहीं मान्य जाले ली ना ही अगर ये रोड इसी तरह बन गया तो हम समझते हैं कि हम पूरे समंदर से बेदकल हो जाएंगे और अमारी जो गुसर बसर है रोजी है रोटी है ये मुकम्मल ही कतम हो जाएगी अगर अमारी मुतालवात मंजूर नहीं हुए तो अम परेशानी में भू का अपलास की जिन्दी गुजारने से बेतर हैं अम रोडों पर आके बेट जाएंगे या परिसरातले बहुताउंश लोकांचा चरितार्थ प्रत्यक्षकिवा अप्रत्यक्षपणे मासे मारी शी निगडिता है बोटी बनवनार्या कामगारान वरही आचा परिणाम होणारा है अधिकार्यांचा मंणने इस्ट बे एक्स्प्रेस वेचा बानका मा मुले मासे मारी व्यवसायला धक्का लागुने या साठी ते अधिकाधिक सोई उपलब्ध करून देडारेत पण मच्छी मारानना हा दावा मान्य नाही वादर मदली अस्वस्थता सद्ध्यातरी संप्णेची चिन्धनाईएद